तो दोस्तों आज है 4 जून 2023, कल 5 जून मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो पूरा का पूरा ट्रेडिंग वीक पे लगभग 0.51% मार्केट डाउन होकर क्लोजिंग दिया। और स्पेशली अगर हम बात करें फ्राइडे के दिन भी आप देख सकते हो फर्स्ट आवर पे एकदम से गैप अप ओपनिंग होने के बावजूद भी निफ्टी में करेक्शन हुआ था। उसके बाद सेकेंड हाफ में एकदम से मार्केट वॉलेटाइल भी था और थोड़ा बहुत रिकवरी के साथ क्लोजिंग भी दिया पॉजिटिव में, जहां पे फ्राइडे के दिन निफ्टी के अंदर क्लोजिंग हुआ 18,534 पॉइंट पे लगभग 0.25% तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे यानी कल से जो बाजार ओपन हो रहा है मार्केट किस तरफ या किस डायरेक्शन पे मूव करेगा? क्या लास्ट ट्रेडिंग वीक जैसा थोड़ा बहुत वॉलेटाइल रहेगा, थोड़ा बहुत करेक्शन होगा या ऊपर की तरफ जंप करेगा? आप अपना वैल्यूएबल ओपिनियन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब चलिए दोस्तों एक एक करके जो इंपॉर्टेंट इवेंट है, इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स है आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो दोस्तों लास्ट टाइम हमने देखा था कि आरबीआई का जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग में एकदम रेपो रेट अनचेंज था, मतलब पॉज था, कोई भी यहाँ पे रेपो रेट हाइक नहीं किया था। इस बार भी दोस्तों अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे एमपीसी मीटिंग होगा, यानी मॉनेटरी कमेटी पॉलिसी मीटिंग। तो ये मीटिंग होगा दोस्तों 6 जून से शुरू होगा, 3 दिन का मीटिंग, 6, 7, 8 जून 2023 को इस मीटिंग का आउटकम निकलेगा। अब देखिए बीच में हमने देखा कि इंडिया का जो इन्फ्लेशन रेट है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है, इवन आरबीआई का जो टॉलरेंस लेवल है उससे भी बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है। तो मोस्ट ऑफ the expert का कहना ये है, कुछ कुछ यहाँ पे ऐसा भी प्रेडिक्ट कर रहा है कि हो सकता है कि थोड़ा बहुत रेट कट भी हो सकता है, क्योंकि लास्ट ईयर पे हमने देखा था बहुत ज़्यादा यहाँ पे रेपो रेट हाइक किया गया था, तो कहीं ना कहीं वो रेपो रेट कट भी कर सकता है। कुछ कुछ एनालिस्ट, कुछ कुछ एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि इस बार रेट कट नहीं होगा, आगे हो सकता है, बट इस बार फिर से पॉज हो सकता है, मतलब लास्ट एमपीसी मीटिंग की तरह है, ठीक है। तो जिस वजह से ये जो मीटिंग शुरू होगा दोस्तों 6 जून से, मतलब ट्यूसडे से वेडनेसडे थर्सडे इसका आउटकम निकलेगा। तो थर्सडे के दिन वैसे ही आपको मालूम है कि वीकली एक्सपायरी है, तो उसके साथ साथ ये सारे अपडेट आएगा, तो ज़रूर मार्केट थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी हो सकता है और ज़रूर इसके ऊपर भी रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो इसका अपडेट जैसे आ जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। Anyway next important update oil price. अब देखिए ऑयल प्राइस बीच में हमने देखा था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, याद करके देखिए बहुत ज़्यादा क्रैश हो गया था, ठीक है, क्योंकि यूएस मार्केट के ऊपर डेट सीलिंग के ऊपर एक बातचीत चल रहा था, नेगोशिएशन चल रहा था। फाइनली जैसे कि सब कुछ डील फिक्स्ड हुआ, सब कुछ नॉर्मलाइज्ड हुआ, वैसे हमने देखा लास्ट डे फ्राइडे के दिन फिर से ऑयल प्राइस के अंदर जंप देखने को मिला। क्रूड ऑयल और ब्रेंट क्रूड फिर से अपने पुराने लेवल पर पहुंच चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करें FIIs का डेटा, अब देखिए FIIs ने भैया कमाल कर दिया, धमाल मचा दिया इंडियन मार्केट में मई महीने पे। तो आप देख सकते हो कि टोटल FIIs ने मई की महीने पे 43,838 करोड़ का शेयर खरीदारी किया।
जो कि लास्ट एक साल पे सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। इवन 2023 में भी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट बाइंग हमें देखने को मिला FIIs द्वारा। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा FIIs bullish है इंडियन मार्केट को लेके। खास करके लास्ट ट्रेडिंग वीक की अगर हम बात करें तो भी आप देख सकते हो लगभग 6,500 करोड़ के ऊपर शेयर परचेस किया FIIs ने। अब देखिए DIIs ने इसको काउंटर करते हुए थोड़ा बहुत सेल भी किया, क्योंकि DIIs हमने देखा था जब इंडियन मार्केट करेक्शन हुआ था उस समय थोड़ा बहुत हमें मतलब परचेस देखने को मिला था। तो आप देख सकते हो DIIs ने लास्ट ट्रेडिंग वीक पे लगभग 1043 करोड़ के आसपास शेयर सेल किया, ठीक है। ये दोस्तों FIIs DIIs का अपडेट तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि FIIs ने लगातार इंडियन मार्केट के ऊपर खरीदारी करा है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मानसून प्रोग्रेस। अब देखिए अभी तो समर का मौसम चल रहा है। अब देखिए जो एनालिस्ट के अकॉर्डिंग मानसून इस बार अर्ली आएगा, मतलब जल्दी आएगा। तो उस केस में एग्रोकेमिकल सेक्टर हो गया, एग्रीकल्चरल सेक्टर हो गया, इस टाइप की सेक्टर के ऊपर भी आपको नज़र जरूर होना चाहिए। अगर थोड़ा अर्ली आ गया, मतलब जल्दी आ गया, तो उस केस में ये सारे सेक्टर के अंदर भी एक बहुत शानदार रिकवरी हो सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कुछ important domestic economic data out होगा, PMI data जिसे हम बोलते हैं। तो PMI data दोस्तों आउट होगा 5 जून के दिन। तो PMI data के थ्रू आपको क्या मालूम पड़ेगा कि कहाँ पे कितना डिमांड है, कहाँ पे कितना प्रोग्रेस हो रहा है, कहाँ पे कितना यहाँ पे मतलब प्रोडक्शन हो रहा है, कौन सी सेक्टर में कितना डिमांड है, ये सारे चीज़ जो कि हमने देखा लास्ट टाइम जब आउट हुआ था अप्रैल का डेटा मई के महीने पे बहुत ही शानदार जंप था। इवन लास्ट 31 महीने पे सबसे ज़्यादा हाईएस्ट था। तो इस बार भी दोस्तों अनुमान ये लगाया जा रहा है कि इस बार भी मई का जो डेटा आउट होगा 5 जून के दिन वो भी काफ़ी अच्छा आएगा, ठीक है। बाकी बात करें देखिए टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे मार्केट का जो एक्सपर्ट है उनका कहना यह है कि अगर निफ्टी यहाँ पे सस्टेन कर गया, मतलब यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल यहाँ पे मेंशन किया 18,450 से लेकर 18,500, जो कि लास्ट डे भी हमने देखा इसके ऊपर ही क्लोजिंग दिया, तो उस केस में फर्दर मूव करेगा ऊपर की तरफ। मतलब निफ्टी फिफ्टी का देखिए अभी तो सामने कोई बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल नहीं है फिलहाल। जो इंपॉर्टेंट है वह है इसका ऑल टाइम हाई 18,888, जो कि दिसंबर की फर्स्ट वीक में टच किया था। तो मोस्ट प्रॉब्ली एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग 18,650 से लेकर 18,800 के आसपास निफ्टी दोस्तों मूव कर सकता है अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे, ठीक है। बाकी चलिए मैं आपको अब लेके चलता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिया, तो जो इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स था मैं आपको बता दिया। सबसे अच्छी खबर यह है, जो चीज़ अभी मैं आपको बोल रहा था फ्राइडे के दिन जैसे ही डेट सीलिंग को लेके कुछ यहाँ पे पॉजिटिव अपडेट आया, तुरंत हमने देखा, ये आप देख सकते हो Dow Jones इंडस्ट्री लेवरेज सीधा सीधा रॉकेट बन गया। फ्राइडे के दिन 2% ऊपर जाके क्लोज नहीं किया, सीधा 2%। अब देखिए सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डाउ जोन्स नहीं बल्कि उसके साथ साथ नैस्डैक के अंदर भी सेम हाल था, 1% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। तो अब पकड़ लीजिए कल क्योंकि डाउ जोन्स में तेजी था तो बैंकिंग सेक्टर में एक बम्पर तेजी आ सकता है, जो कि बैंक निफ्टी भी लास्ट ट्रेडिंग वीक पे थोड़ा बहुत कमजोरी, थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला था, ठीक है। अब मुझे लगता है कि बैंक निफ्टी फिर से अपना जो प्रीवियस हाई था उसको भी ब्रेक कर सकता है, ठीक है। तो जिस वजह से देखिए कल मार्केट मोस्ट प्रॉब्ली एक तेज़ी आ सकता है। मेरे अकॉर्डिंग तो तेज़ी आना चाहिए, क्योंकि ये सारे जो डेटा, ये सारे जो न्यूज़ वही डायरेक्शन पे जो कि सिग्नल दे रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डाउ जोन्स में तेज़ी आया, नैस्डैक में तेज़ी आया। देखिए उस टाइम पे इंडियन मार्केट तो फिलहाल क्लोज था, बट निफ्टी का जो फ्यूचर वो तो दोस्तों ओपन था। और आप देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी फ्राइडे के दिन जहाँ पे क्लोजिंग दिया था, मतलब कौन सा लेवल पे याद करके देखिए 18,534 पॉइंट अप्रॉक्सीमेटली इसी लेवल के आसपास। और फ्यूचर कहाँ पे क्लोजिंग दिया देखिए 18,736 पॉइंट पे, मतलब लगभग 200 पॉइंट ऊपर। तो इसके पीछे रीज़न वही है, यूएस मार्केट में इतना तेज़ी देखने को मिला जिस जिस वजह से बेसिकली फ्यूचर के अंदर भी इतना तेज़ी के साथ क्लोजिंग हुआ था फ्राइडे नाइट को। अब देखिए मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा गैप ओपनिंग हो सकता है फ्राइडे के दिन, ठीक है। तो देखिए इसके ऊपर फाइनल अपडेट आज रात की 10:30 के वीडियो में मैं दूंगा, ध्यान से सुनना। आज रात की 10:30 के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा सारे अपडेट्स दूंगा। साथ ही साथ कल market prediction, important level, support, resistance, technical chart pattern wise analyse करते हुए मैं आपको बता दूंगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। अब चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ अदानी ग्रुप के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया। तो देखिए आपको मालूम होगा कुछ टाइम पहले, ज़्यादा पुरानी बात नहीं, एक डेढ़ हफ्ते पहले ही अदानी ग्रुप का जो सबसे बड़ा एंटाइटी यानी अदानी एंटरप्राइज को, जो कि BSE और NSE द्वारा, दोनों एक्सचेंज द्वारा ASM list की स्टेज 1 पे रखा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो as per latest update Adani Enterprise moved out of short term ASM framework. तो फिलहाल दोस्तों अदानी एंटरप्राइज को वो जो ASM list है बाहर कर दिया। तो अब देखिए शेयर के अंदर एक बढ़िया उछाल भी आ सकता है, क्योंकि लास्ट डे देखिए शेयर एक तो थोड़ा बहुत मार्केट वॉलेटाइल होने के कारण थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखने को भी जरूर मिला था। बट इस बार देखिए क्योंकि ASM list हट गया तो शेयर के अंदर जो पुराना मोमेंटम हमें देखने को मिला था एक एक दिन पे 10% 12% उतना हो सकता है नहीं, बट 3-4% 5% भी ऊपर मूव कर सकता है, ठीक है, क्योंकि ये ऑलरेडी ASM list हट चुका है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों ये देखिए, US based investment firm GQG plan, GQG मतलब वही GQG partner जो कि बीच में याद करके देखिए 15,000 करोड़ अदानी एंटरप्राइज ग्रीन और ट्रांसमिशन में भी इन्वेस्ट किया था, ठीक है। यहाँ पे और खरीदारी करना चाहते हैं अदानी स्टॉक्स के अंदर। US based investment firm GQG plan to buy more Adani stock, top official. तो यहाँ पे टॉप ऑफिशियल की तरफ से दोस्तों ये अपडेट आया कि ये जो GQG partner था US based, याद करके देखिए मैं आपके साथ शेयर भी किया था, वो अपकमिंग डेज पे अदानी ग्रुप के अंदर और भी ज़्यादा इन्वेस्ट करने का इच्छा जताया है। तो ये एक बहुत अच्छी अपडेट है क्योंकि अदानी ग्रुप की शेयर्स के अंदर लास्ट कुछ टाइम से थोड़ा बहुत हमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे वॉलेटाइल देखने को मिला था। तो यहाँ पे अगर रिकवर हुआ तो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ही अच्छा रहेगा मार्केट के लिए भी, अदानी ग्रुप ऑफ शेयर्स के लिए भी। बाकी दोस्तों देखिए जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था कि फाइनल जो अपडेट है आज रात की 10:30 की वीडियो में दूंगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स, कल मार्केट कहाँ पे ओपन होगा, किस तरह मूव कर सकता है, प्रॉपर चार्ट पैटर्न एनालिसिस करते हुए हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिलहाल दोस्तों अगर आपका कोई डाउट है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। बाकी इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।